Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक नया वीडियो लेक्चर सीरीज, यानी कि ये पर्टिकुलर वीडियो एक नए वीडियो लेक्चर सीरीज की शुरुआत है, यानी कि ये पहला वीडियो लेक्चर होने जा रहा है हमारे उस नए वीडियो लेक्चर की सीरीज का। सर ये किस बारे में है वीडियो लेक्चर सीरीज? तो हम एक नया सब्जेक्ट शुरू करने जा रहे हैं इस सीरीज में, जिसमें हम इस सीरीज में इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पूरी तरह से खत्म कर देंगे। सब्जेक्ट कौन सा है सर? मेरे पीछे आप देख सकते हैं administrative law का। अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर administrative law, हमने तो सोचा था कोई प्रोसीजरल लॉ आएगा। प्रोसीजरल लॉ भी आएगा, लेकिन नीड ऑफ the our इस वक्त administrative law है। ऐसा क्यों है? रीजन ये है कि मैं क्लासरूम टीचिंग, यानी यहाँ जो Competition Community में मैं ऑफलाइन क्लासेस लेता हूँ, वहां पे मुझे कई बच्चों ने बताया कि उनके कोर्स के सिलेबस में administrative law है, उसको पढ़ने में उनको दिक्कत हो रही है। मेरी उनसे बात हुई तो मैंने पूछा उनसे कि administrative law तो बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है, उसको पढ़ने में ऐसी दिक्कत क्या है? तो उन्होंने बोला नहीं सर, हम क्लासरूम टीचिंग से हमें ज्यादा कंटेंट मिल नहीं पा रहा है, और उसके साथ साथ जब हम गूगल पे जा रहे हैं या जब हम ऑनलाइन एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं तो मटेरियल्स की बहुत ज्यादा कमी है। तो मैंने अपने तरफ से थोड़ी रिसर्च करी, गूगल बाबा पे गए, जाके सर्च किया administrative law के बारे में। तो ये बात तो सच है कि administrative law के बारे में जो नॉलेज है, जो कंटेंट है, जो पीडीएफ्स हैं, जो स्टडी मटेरियल है, वो बहुत ज्यादा कम है, बहुत ज्यादा शॉर्टेज है, और वो बहुत ज्यादा एक तरह से डिराइव्ड नहीं है, एक सिंगल लाइन में डायरेक्शनल नहीं है, फैला हुआ है। कहीं आप इंग्लैंड का administrative law पढ़ने लग जा रहे हैं, कभी आप यू एस का पढ़ने लग जा रहे हैं, आपको पता ही नहीं है कि हमारे सिलेबस में क्या और हमें कितना पढ़ना है। तो इसलिए मुझे लगा कि administrative law एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग और बड़ा ही अच्छा सब्जेक्ट है, यानी कि ये सिर्फ इस बात को डील नहीं करता है कि आपको कोर्स खत्म करने के लिए एक सब्जेक्ट को पढ़ना है। ये सब्जेक्ट एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको पढ़ने में मजा आता है, काफी हद तक कॉम्प्लीमेंट करता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को भी। तो हमें इसको पढ़ने में मजा आएगा और हम जल्दी से जल्दी कोशिश करेंगे इसको पढ़ के अपनी अंडरस्टैंडिंग को इतना बढ़िया बना लें administrative law को कि जब हमारे जूनियर्स हमसे बोलें कि सर हमें तो समझ नहीं आ रहा है कि administrative law क्या है, तो आप बोलेंगे कि एक घंटा बैठो मेरे साथ, मैं इस लेक्चर को खत्म कर दूंगा। ठीक है सर, तो administrative law की शुरुआत करते हैं। किसी भी चीज को शुरुआत करने से पहले हमारे वीडियो लेक्चर की एक खासियत कि हम स्क्रैच से अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करते हैं। तो administrative law को डील करने से पहले ये ब्रेक डाउन कर लेते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव और लॉ का मतलब क्या है। अब भाई लॉ स्टूडेंट को लॉ का मतलब अगर मुझे बताना पड़ जाए तो ये बड़ी शर्म की बात होगी, इसलिए लॉ का मतलब आपको पता है, लॉ का मतलब होता है कानून। administrative law का मतलब क्या है सर? एडमिनिस्ट्रेटिव शब्द को थोड़ा सा ब्रेक डाउन करने की कोशिश करते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव शब्द आया है एडमिनिस्ट्रेशन से। कहां से आया है? एडमिनिस्ट्रेशन से। T R A T I, इस वी ई को अगर हटा दिया जाए और यहां पे डाल दिया जाए ओ एन, तो बनता है एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है?
रियल लाइफ एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। मैं ऐसा मान के चलता हूं कि आप हर कोई अपने कॉलेज या अपनी जो इंस्टीट्यूशन है वहां पे आपने पढ़ाई करी होगी, या स्कूल से तो पढ़ के आप सब आई हैं। एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है किसी कॉलेज या किसी इंस्टीट्यूशन में? आपने देखा होगा कि आपके कॉलेज के प्रोफेसर्स हैं, टीचर्स हैं, यानी कि अगर मैं आपके कॉलेज में होता तो मैं आपका टीचर होता, मेरा काम होता आपको पढ़ाना, आपको तैयार करना एग्जाम के लिए और आपके एग्जाम लेना और उसकी आंसर शीट को चेक करके आपको मार्क्स देना और अल्टीमेटली आपको डिग्री मिल जाए क्योंकि आपने सारे एग्जाम्स को पास किया। उसी कॉलेज, उसी इंस्टीट्यूशन में एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट भी काम करता है साथ साथ अलाइंड। जैसे कि आपको पता होगा कुल सचिव आपके इंस्टीट्यूशन में होंगे, असिस्टेंट आपके रजिस्ट्रार्स होंगे, ऑफिस के क्लर्क्स होंगे, ये सब बिलोंग करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन को। इनका काम क्या है? आपकी फीस जमा हुई कि नहीं हुई, आपकी फीस की जो रिसीट थी वो जमा हुई कि नहीं हुई, आपको कोई स्कॉलरशिप मिलनी है तो वो कैसे मिलेगी, आपकी जो मार्कशीट है वो आपको कब मिलेगी और कैसे पोस्ट करी जाएगी। उसके साथ ही साथ जितने भी और स्टूडेंट रिलेटेड एक्टिविटीज हैं एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे यानी कि ऑफिस लेवल पे, वो कैसे काम करेंगी, ये एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट देखता है। यानी कि किसी इंस्टीट्यूशन के एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करें तो वहां पे दो डिपार्टमेंट्स हो सकते हैं, एक होता है एकेडमिक और एक होता है एडमिन, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट। और हम इस बारे में किस यहाँ पे किसके बारे में समझने वाले हैं? administrative law, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। अब सर आपने इतना अच्छा समझा तो दिया, लेकिन हमारे रियल लाइफ में इंप्लीकेशन क्या है? रियल लाइफ में इंप्लीकेशन बताता हूं। हम अपनी जिंदगी में कोई भी काम करें, हम एडमिनिस्ट्रेशन से यानी कि सरकार के एडमिनिस्ट्रेशन से रोजमर्रा की जिंदगी में रोज ताल्लुक रखते हैं। कैसे? आप जो सड़क पे चल के आ रहे हैं उसमें कौन से एडमिनिस्ट्रेटिव लॉज हैं जो अप्लाई हो रहे हैं। आप अपने यहाँ पे बिजली नहीं आ रही है तो बिजली विभाग में जा रहे हैं आप, कि वहां पे एप्लीकेशन दिया आपने। कलेक्ट्रेट में हर आदमी का कभी ना कभी पाला पड़ जाता है कि भाई हमारे यहाँ पे नाली साफ नहीं हुई, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आप पहुंच जाते हैं कि हमारे यहाँ का कचरा नहीं उठ रहा है। इस तरह की चीजें जो है administrative law के एम्बिट में आती हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि administrative law किसको डील करता है, सड़क के कचरा उठाने से नहीं। वो जो प्रोसेस है जो daily to day to day basis पे हम उसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं वो administrative law के एम्बिट में आता है। आगे जब हम बढ़ेंगे तो हम administrative law को समझने लग जाएंगे। अब मैं आपको ये बता दूं कि इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे administrative law के बारे में। तो इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर में administrative law का हम Introduction देखेंगे, यानी कि administrative law क्या है, उसका नेचर क्या है, उसका scope क्या है और उसके हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव क्या है। यानी कि एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे administrative law के कि आंसर राइटिंग के समय आपको किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन ना हो। आगे बढ़ते हैं, Introduction पे आ गए सर हम। अब आप बोलेंगे कि सर आपका तो एक पेटेंट है कि आप पहले हिस्ट्री से शुरू करते हैं। जी हाँ, लेकिन हिस्ट्री से शुरुआत करने का मतलब तब है जब आपको पता हो कि administrative law क्या है। तो पहले ये समझेंगे कि administrative law क्या है, उसके बाद हम जंप करेंगे कहां पे, उसके हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव पे। हम सीधे रीडिंग करेंगे, इसमें कुछ समझाने की जरूरत नहीं है, रीड करके आप ट्रैक डाउन कर लेंगे और अगर उसके बाद भी कोई डाउट रह गया तो हम उसको ब्रेक डाउन करने की कोशिश करेंगे। Administrative law is the law relating to the control of governmental power. अब भाई हमारे यहाँ पे देश में हम एक डेमोक्रेसी है, पावर अल्टीमेटली हमारी कंट्री को रन करने की किसके पास है? गवर्नमेंट के पास। गवर्नमेंट कौन है? गवर्नमेंट एक ऐसी बॉडी है जो इलेक्ट होके आई है, टेम्पोररी बॉडी है, हर पांच साल में चेंज होती रहती है गवर्नमेंट। ये जो इलेक्ट होके आई है गवर्नमेंट, इनके पास क्या है? पावर्स हैं। पावर्स इनके पास हैं और किसके पास पावर है? एग्जीक्यूटिव के पास पावर है। आपको जैसे पता होगा एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव और जुडिशरी। अब कुछ लोग ये बोलते हैं कि जो administrative law है वो केवल एग्जीक्यूटिव को डील करता है, कुछ लोग बोलते हैं कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव को डील करता है, कुछ लोग बोलते हैं कि जुडिशरी को भी कवर करता है। हम जब administrative law के बारे में पढ़ेंगे तो कुछ एम्बिट, कुछ स्कोप्स इसके इसको भी कवर करेंगे, इसको भी करेंगे और इसको भी करेंगे, लेकिन मेनली ये एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव के लेवल की बात है। ठीक है सर, यहाँ की डेफिनेशन ये कह रही है कि जो गवर्नमेंटल पावर है उसको कंट्रोल करने के लिए administrative law बनाया गया। आगे देखते हैं, the primary objective of administrative law is to limit the power of the government to protect citizens. ये प्रोटेक्ट सिटीजन्स क्यों लिखा है? जब ये जो सरकार है लोगों ने ही बनाई तो उनको प्रोटेक्ट सिटीजन्स करने के लिए administrative law लाने की क्या जरूरत पड़ी? एक एग्जांपल से समझते हैं और आप लोग तुरंत समझ जाएंगे। मान लेते हैं कि ये एक सरकार है, ये एक गवर्नमेंट है और इस गवर्नमेंट को क्या किया हम लोगों ने, इलेक्ट कर दिया। ये गवर्नमेंट जैसे ही इलेक्ट हुई इसके पास आई क्या? पावर। इनके पास पावर आई और अब इनके पास है पावर हमारे कंट्री को एडमिनिस्टर करने की। और आगे हम एक कोटेशन से समझने की कोशिश करेंगे कि जब पावर आती है तो करप्शन कितना ज्यादा हो सकता है, पावर करप्ट होने कितनी ज्यादा लग जाती है और पावर की मैल प्रैक्टिसेस कितनी शुरू हो जाती हैं। और इस पावर का आइडियली मान लीजिए ये दो स्कोप में यूज था, लेकिन अब चूंकि पावर उनके पास है अल्टीमेट, तो उन्होंने तीन या चार स्कोप में इसको यूज करना शुरू किया, जबकि ये दो स्कोप क्या थी, इलीगल थी। तो उस केस में कौन काम करेगा? उस केस में काम आएगा administrative law, जो कि बताएगा कि ये दोनों क्या है, आर्बिट्ररी है, यानी कि ये दोनों गलत है और केवल इन्हीं दोनों स्कोप में पावर का इस्तेमाल होना चाहिए। वापस उस स्लाइड पे जाते हैं, आप समझ जाएंगे। तो इसमें कहने का मतलब ये है कि जो गवर्नमेंट है उसकी पावर को लिमिट करने के लिए, उसकी पावर को अब्यूज ना हो पावर का और गवर्नमेंट उसका अनलिमिटेड यूज ना करे अपनी पावर का, उसके लिए administrative law लाया गया। ये एक इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है, इतना समझने के लिए भी काफी होगा। दो यहाँ पे सज्जन हैं, इनकी डेफिनेशंस को देखते हैं। इन दोनों ने कुछ कुछ कहा है administrative law के बारे में। आइवर जेनिंग्स क्या कह रहे हैं? Administrative law is the law relating to the administration. Administration क्या होता है ये मैंने आपको पहले ही समझा दिया। तो ये कह रहा है कि एडमिनिस्ट्रेशन के लॉ को गवर्न करने के लिए जो लॉ बना वो बना administrative law, and it determines the organization, powers and duties of the administrative authorities. Administrative authority कौन हुई? मान लीजिए आपके जिले में कलेक्टर जो है वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है। क्यों? क्योंकि सरकार की जो पॉलिसीज बन रही हैं उसको जिले में इंप्लीमेंट करने के लिए कौन लाइबल है? डिस्ट्रिक्ट, जो आपका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। तो वो कौन हुआ? वो हुआ एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी। और उसकी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, यानी कि कलेक्ट्रेट, उसकी पावर क्या है, यानी कलेक्ट्रेट में क्या क्या काम हो सकते हैं और उसकी ड्यूटीज क्या है, उसके फर्ज क्या बनते हैं, वो कौन डिसाइड करेगा? वो डिसाइड करेगा administrative law. अब यहाँ पे पहला डाउट आपके मन में आना चाहिए कि सर ये तो हमारे यहाँ पे कहाँ दिया हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी डिफाइंड है, जो स्पेशल एक्ट्स बने होंगे वो भी इसमें डिफाइंड है। तो आपको यही बात मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, administrative law की कोई as such specific bare act तो नहीं है। administrative law एक नया ब्रांच ऑफ लॉ है जो कि क्या डील करता है, इन सारी की सारी चीजों को एक जगह पे कंपाइल करके बताता है कि एक्चुअल में एडमिनिस्ट्रेशन का काम किस तरह से गवर्न होना चाहिए और वो किस एम्बिट में काम करेंगे। एक सिंपल से एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। अगर आपको मछली पालनी है, अगर आपको अपने घर पे मछली पालनी है, तो अगर आप सीधे लाएंगे, फर्श पे पानी डालेंगे तो वो फैल जाएगा, वो इधर उधर फैलेगा, मछली कभी पल नहीं पाएगी।
समझ लीजिए कि मछली क्या है, गुड गवर्नेंस है। गुड गवर्नेंस की मछली आपको अपने घर पे पालनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक कांच का एक्वेरियम लाके रखना पड़ेगा, उसके अंदर जब आप पानी डालेंगे और मछली छोड़ेंगे तो मछली अच्छी तैरेगी। इसका मतलब ये है कि ये जो पानी है ये पावर है और ये जो मछली है ये गुड गवर्नेंस की है। अगर पावर अल्टीमेट हो गई और इधर उधर फैल गई तो वो गुड गवर्नेंस की मछली कभी भी नहीं तैर पाएगी उस पानी में। आपको एक एक्वेरियम को रखना है, उसके अंदर पानी भरना है, और वो एक्वेरियम क्या है, administrative law का है, जो बाउंड्रीज और लिमिटेशन सेट कर रहा है किस चीज की, कि ये पानी कहाँ तक जा सकता है, यानी कि ये पावर कहाँ तक जाएगी और उसके आगे जाने पे वो पावर यूजफुल नहीं है, वो पावर गलत है और आर्बिट्ररी है। और जब इस तरीके से एक्वेरियम सस्टेन करेगा तो क्या हो जाएगा, वो मछली अच्छी तैरेगी, यानी कि हमारे देश में, हमारी डेमोक्रेसी में सस्टेनमेंट होगा और गुड गवर्नेंस की शुरुआत होगी। ठीक है सर, जेनिंग्स साहब की बात हम समझ गए। केसी डेविस साहब ने क्या कहा ये देखते हैं। Administrative law is the law concerning the powers and procedures of administrative agencies. Administrative agencies क्या है, फिर से वही एग्जांपल, कलेक्ट्रेट का एग्जांपल लीजिए, ये भी एक एडमिनिस्ट्रेटिव क्या हुई, एजेंसी हुई, ठीक है। Including specially the law governing judicial review of administrative actions. और उसके बाद इन्होंने क्या किया, एक स्पेशल ब्रांच पे चले गए administrative law के। ये कह रहे हैं ये कह रहे हैं जुडिशियल रिव्यू का। जुडिशियल रिव्यू किसका, ये कह रहे हैं administrative law जो administrative agencies हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बहुत यूजफुल है। उसके साथ ही साथ जो जुडिशियल रिव्यू का प्रोविजन है किसका, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज का, यानी कि ये जो अथॉरिटीज बनी हुई हैं, यहाँ पे हमने एडमिनिस्ट्रेशन देखा एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज का, ये जो अथॉरिटीज बनी हुई हैं इनके एक्शंस पे जो जुडिशियल रिव्यू हो सकता है वो उसका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होगा। अभी आप, हो सकता है कई ऐसे बच्चे होंगे जिनको यहाँ पे लग रहा हो कि नहीं अभी हमारे यहाँ पे कॉन्सेप्ट नहीं बन रहा, आप केवल होल्ड करिए, आप आगे धीरे धीरे कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं सर। अब एक मेरे पास लाइन है जो आपको अच्छी तरह से कॉम्प्लीमेंट कर देगी हमारी पिछली स्लाइड को, इसलिए मैंने कहा था कि हम थोड़ा सा अलग तरीके से इस बार फ्लो को मेंटेन करेंगे। क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely. इसका कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है, बड़ी ही गहरी बात कही है इस दो लाइन में, और इस लाइन को आप हमेशा अपने दिमाग में बैठा के रखिएगा। administrative law के बारे में आप कभी भी कहीं भी बात करें, चाहे वो आंसर शीट में हो या मौखिक हो, आप इस लाइन को हमेशा लिख सकते हैं या कोट कर सकते हैं और आपकी administrative law की अंडरस्टैंडिंग ये रिफ्लेक्ट कर देगा। काफी हद तक कह सकते हैं कि administrative law इजाद भी यहीं से हुआ। क्या कहने की कोशिश कर रहा है, ये कह रहा है कि पावर जो है वो करप्ट करती है, यानी कि अगर आपके पास पावर है तो करप्ट का जो करप्शन का जो एंगल है वो हमेशा आएगा और आपको गलत चीजें करने के लिए फोर्स करेगा, क्योंकि गलत करने के लिए एलिजिबल भी आप ही हैं, जिसके पास पावर है गलत भी वही कर सकता है। लेकिन ये कह रहा है कि एब्सोल्यूट पावर यानी कि अल्टीमेट पावर यानी कि सबसे सुप्रीम पावर सुप्रीमली क्या कर सकती है, करप्ट कर सकती है या वो करेगी। तो ये जो सुप्रीम पावर है ये हमारे डेमोक्रेसी में किसके पास है, गवर्नमेंट के पास है, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज के पास है, जो उस गवर्नमेंट से क्या कर रहे हैं, इनहेरिट कर रहे हैं उस पावर को एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए। और उनके पास जब इतनी सुप्रीम पावर है तो वो क्या होगा, करप्ट हो जाएगा। वो जो सुप्रीम पावर है वो करप्ट कर देगी किसको, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी को। कितना, एब्सोल्युटली करप्ट कर देगी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी को। और उसके लिए हमें जरूरत है एक administrative law की, और उस administrative law से क्या होगा, हमारे यहाँ पे एक गुड गवर्नेंस या फिर एक अच्छी डेमोक्रेसी की स्टैब्लिशमेंट होगी, जो कि लिमिटेशन सेट कर सके, एक बाउंड्री लाइन सेट कर सके कि ये चीजें सही हैं और ये चीजें गलत हैं किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब Introduction सर फिर आ गया, हमने दो डेफिनेशंस पढ़ी और एक ओपनिंग लाइन पढ़ी, एक क्लोजिंग लाइन पढ़ लेते हैं Introduction की कि administrative law क्या है। ये कह रहा है administrative law deals with the powers and functions of the administrative authorities, यानी कि administrative law जो है वो पावर और फंक्शन बताता है किसी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी का। और एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी कौन हो सकती है, जैसा कि मैंने आपको बताया। अभी हम सिर्फ एक ही एग्जांपल लेके चलेंगे, कलेक्ट्रेट। कलेक्ट्रेट क्या है? एक एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी और किसी भी डिस्ट्रिक्ट की बहुत ऊंची और एपेक्स एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है, ठीक है। The manner in which the powers are to be exercised, यानी कि पहला तो बताया कि वो पावर और फंक्शन बताएगा, दूसरा ये बोल रहा है कि उसके पावर्स को एक्सरसाइज कैसे करना है ये भी बताएगा, क्योंकि आपने किसी की पावर डिफाइन कर दी लेकिन उस पावर को वो मिसयूज कर सकता है प्रैक्टिकल ऑन ग्राउंड एस्पेक्ट में, तो वो यूज कैसे करेगा ये भी administrative law डिफाइन करेगा। And remedies which are available to the aggrieved person when the when these powers are abused by the authority, यानी कि पहला तो पावर बताया, फंक्शन बताया, उस पावर को इस्तेमाल करना है कैसे वो भी बताया, और उसके साथ ही साथ उसको ये भी बोला कि अगर ये पावर अब्यूज करी गई उन पर्सन के अगेंस्ट जो कि अग्रीव्ड है इन पावर के अब्यूज से, तो उसके अगेंस्ट रेमेडी क्या है, उस पर्सन के पास रेमेडी क्या है, कहाँ जा सकता है वो और उसको क्या मिलेगा जब उसके साथ इतना नुकसान हुआ है। वही है administrative law. यहां से I hope आपका administrative law का Introduction पार्ट क्लियर होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने की कोशिश करते हैं। हिस्ट्री, जहां से मैं हमेशा शुरुआत करता हूं कि हिस्ट्री क्या है administrative law की, इससे भी आप काफी हद तक समझ जाएंगे। अब मैं आपको लेके चलता हूं राजा महाराजाओं के समय में। अब administrative law अभी का कॉन्सेप्ट है, थोड़ा नया है, थोड़ा रीसेंट है, एक नई ब्रांच ऑफ लॉ है, जैसा मैं आपको बार बार कह रहा हूं। इसका मतलब ये तो नहीं है कि हमारे पुराने समय में कोई एडमिनिस्ट्रेशन की चीजें नहीं होती थी। भाई आजकल के समय में डेमोक्रेसी, हम अपना जो है एक तरह से कह सकते हैं एक इंडिपेंडेंट लीडर खुद चुनते हैं। उस समय पे बस फर्क इतना था कि एक राजा होते थे, ऑल्दो ये बात थोड़ी अब्सर्ड है, थोड़ी वेग हो जाएगी, लेकिन समझने के लिए अभी इतना समझना काफी होगा कि एक राजा होते थे, वो भी एक किसी राज्य का क्या करते थे, एडमिनिस्ट्रेशन चलाते थे। क्या उस समय भी administrative law जैसी कोई चीज होती थी क्या? अभी मैं आपको बताऊंगा और आप तुरंत कैच कर लेंगे। पहले ये देख लीजिए, मौर्याज और गुप्ताज का जो एम्पायर था, यानी कि मौर्य एम्पायर, गुप्त एम्पायर, मैं एक नाम लूंगा और आप तुरंत समझ जाएंगे, चाणक्य, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोका, ये सब इसी डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। मौर्याज एंड गुप्ताज के टाइम पे ऐसा माना जाता था कि उनका उनका पहली बात तो मैं आपको एक चीज रिकमेंड करूंगा कि आप जाके पहले एक बार सर्च करिए कि इन लोगों का एक्सटेंट कितना था, इन्होंने कितने बड़े एरिया पर राज किया। हम जैसा मानते हैं ना कि आज हमारे इंडिया का एक्सटेंट कितना है, अफगानिस्तान, उधर आप ऊपर ऊपर तक चले जाइए, आपका जो नॉर्थ ईस्ट के आसपास की जो एरियाज हैं वो पूरे के पूरे इनके एम्पायर में आते थे। और उस समय भी माना जाता है कि इनका एडमिनिस्ट्रेशन बहुत प्यारा था, बहुत स्ट्रिक्ट था और बहुत ही ज्यादा एफिशिएंट था, यानी कि वो बहुत एफिशिएंटली एडमिनिस्ट्रेशन को रन करते थे। इतनी बड़ी टेरिटरी में उन्होंने ऑलमोस्ट एक पूरे सब कॉन्टिनेंट पे कब्जा कर रखा था। तो ये क्या कह रहा है, ये ये कह रहा है कि हम ऐसा मानते हैं हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव में कि इसकी शुरुआत मौर्याज और गुप्ताज के एम्पायर के टाइम से आई। उन लोगों ने अपने समय पे ऐसी कुछ चीजों को इनहेरिट किया, ऐसी चीजों को इम्प्लाई किया अपने डेमोक्रेसी में, सॉरी अपने कंट्रोल में, कि उन्होंने एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन चलाया। तो इसलिए हम मान लेंगे कि उन्होंने जो प्रिंसिपल्स को अप्लाई किया वो क्या हो गए उस समय के administrative law हो गए। अब ऊपर का शब्द पढ़िए और आप सब समझ जाएंगे। धर्मा, धर्मा के प्रिंसिपल को आप समझते होंगे, आपने अगर महाभारत को देखा होगा कि धर्मा को फॉलो करो, धर्मा क्या कहता है, ये चीज यहाँ पे बहुत फॉलो हुई थी इन लोगों के समय पे कि जो चीजें हम इंप्लाई कर रहे हैं सोसाइटी में, जो पावर हम एक्सरसाइज कर रहे हैं वो धर्मा को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है कि नहीं। और जो नीचे चीज लिखी हुई है उसको भी पढ़िए, it is wider than rule of law. Rule of law अपने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो उसके ऊपर भी हम एक अलग वीडियो बनाएंगे इसी पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर सीरीज में। उसमें हम बात करते हैं कि लॉ सबके ऊपर और लॉ का न्याय यानी लॉ का कंट्रोल होगा, और ये धर्मा जो है इससे भी बड़ी चीज है। धर्मा की चीजों को इंप्लाई करके उन्होंने अपने यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन को चलाया था और इसीलिए इसको कहा जाता है क्या, उन लोगों पहले थे प्रोपाउंडर हम कह सकते हैं किसके, administrative law के। और उसके साथ ही साथ क्या, धर्मा को इंप्लाई करके उन्होंने चेक्स एंड बैलेंसेस बनाए थे कि हमारे यहाँ पे क्या है, कोई चीज गलत ना हो, जो भी हमारे administrative law या प्रोसीजर्स है वो कॉम्प्लीमेंट करने चाहिए धर्मा को। ठीक है सर। और ब्रिटिश रूल, ब्रिटिश रूल क्योंकि भाई इससे पहले राजा महाराजाओं का ही समय था, अकबर थे, फिर उसके बाद जो भी आए मुगल एम्परर्स आए, फिर आपके जो भी इंडियन रूलर्स भी हुए जिन्होंने अलग अलग डायनेस्टीज को रूल किया इंडिया में, उनके पास भी कुछ कुछ चीजें थी लेकिन वो माइन्यूट थी। हम ऐसा मानते हैं कि जब ब्रिटिशर्स आए और उनके जाने के वक्त तक हम लोग जो है कोडिफाइड लॉज में आने लगे, हमारी इंडिया एक डेमोक्रेसी बन गई, एक सब कॉन्टिनेंट में डेमोक्रेसी आई, तो उन लोगों को ये कहा जा सकता है कि एक कोडिफाइड लॉ यानी कि जिसमें वो एक लॉ को लॉ के फॉर्म में administrative law को डिफाइन करने लग गए थे। ये इसका एक हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव है, ऐसा कुछ बहुत रिच नहीं है लेकिन आपको एक आइडिया देने के लिए बहुत जरूरी है। नेचर पे बात करते हैं सर, नेचर क्या है? बहुत अच्छा स्वभाव है administrative law का, ये उस नेचर की बात नहीं कर रहा है, रीड करते हैं तुरंत क्रैकडाउन हो जाएगा। Administrative law deals with the powers of administrative authorities, फिर से ये वही बात कह रहा है, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी की पावर को डील करता है in the manner which the powers are to be exercise, जिस वे में वो पावर को एक्सरसाइज करना है एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज को वो बताता है। और रेमेडीज किसका, उन लोगों का जब क्या है पावर अब्यूज हो गई हो, ये तो हमने पहले ही पढ़ लिया पढ़ लिया था सर। सेकंड पॉइंट देखते हैं, primary function of administrative law is to keep governmental powers within limits. ये इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट की जो पावर है, क्योंकि अल्टीमेट पावर डेमोक्रेसी में गवर्नमेंट के पास ही है, और जो गवर्नमेंटल पावर्स हैं उसको लिमिट में रखने के लिए administrative law का जो मेन स्वभाव है वो ये है। And to protect private rights of individuals and their interest, यानी कि जो प्राइवेट राइट्स हैं, यानी हमारे और आपके जो राइट्स हैं वो उस एब्सोल्यूट पावर से करप्ट ना हो, हमारे वो जो राइट्स हैं वो वायलेट ना हो, ये भी administrative law का मेन एक काम है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। scope, scope जरा इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी इंस्टीट्यूशन में पढ़ते हो आपके administrative law के सिलेबस में scope का कॉलम जरूर दिया होगा, और scope बड़ा भी है और वाइड भी है, इसको आप अच्छे से समझिए। ईजी है, बस लेंदी है थोड़ा, इसलिए लोग थोड़ा घबराते हैं scope से। administrative law के क्या क्या स्कोप्स हैं जल्दी से देखते हैं। हु, पहला scope तो यह है कि एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है कौन, who are administrative authorities, ये पहला scope है इसका। दूसरा क्या है, पावर। पता चल गया कौन है एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी, तो उसकी पावर क्या है, power of administrative authorities. Limitations, यानी कि पता चल गया एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी कौन है, ये भी पता चल गया उसकी पावर कौन है, तो अब क्या पता चलेगा कि उसकी लिमिटेशंस क्या है, यानी कि वो पावर को जब वो एक्सरसाइज करेगा तो किन लिमिट्स में उसको रह के उनकी पावर्स को एक्सरसाइज करना है। और उसके बाद प्रोसीजर, प्रोसीजर क्या, ये जो अपनी पावर्स की लिमिट डिसाइड होगी कि इसके बाहर, इस दायरे के बाहर तुम्हें नहीं जाना है, तो उस दायरे में भी रह के उसका प्रोसीजर क्या है उस पावर को फॉलो करने का। ये जो चार है ना, इसको हम जनरल स्कोप्स कहते हैं कि ये administrative law के जनरल स्कोप्स हैं। अब हम थोड़ा स्पेसिफिक हो जाते हैं। यहाँ एक ना, आ, नाम पड़ी है एम सी जैन। ये जो एम सी जैन साहब है, इन्होंने भी कुछ स्कोप बताए, मेनली तीन स्कोप्स बताए administrative law के, उनको देखते हैं। पहला ये कह रहा है सेफ गार्ड। सेफ गार्ड किससे? सेफ गार्ड हमारा और आपका एब्सोल्यूट क्या है, अब्यूज ऑफ पावर से और जुडिशियल कंट्रोल, यानी कि ये सेफ गार्ड कर रहा है हमें किससे, अगर अब्यूज होता है एडमिनिस्ट्रेटिव पावर का, और साथ ही साथ जुडिशियल कंट्रोल को भी ये क्या कर रहा है, कॉम्प्लीमेंट कर रहा है कि जुडिशरी कैसे इंटरवीन कर सकती है इस मामले में और प्रोटेक्ट कर सकती है administrative law के अब्यूज से। इम्यूनिटीज के बारे में बात करता है, ये क्या बात कर रहा है, कौन कौन सी इम्यूनिटीज हमें मिली हुई हैं जब एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसीज क्या करती हैं, आपके पावर को अब्यूज करके आपके राइट्स को वायलेट करती हैं। दो स्कोप हो गए। तीसरा क्या है, judicial function, covers the judicial functions of the administrative agencies. अब आप बोलोगे एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसीज का कोई जुडिशियल फंक्शन भी होता है क्या? मैं अगर आपको बोलूं तो ऐसा एज सच नाम से कॉम्प्लीमेंट्री नहीं है, लेकिन हाँ होता है, जिसको हम आगे की वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। तो अभी हमने कितने पढ़ लिए? अभी हमने पढ़े सेवन स्कोप्स, जिसमें से तीन थे एम सी जैन साहब के और चार थे जनरल स्कोप्स। और अब हम आखिरी के चार को और देखेंगे जो किन्होंने दिए थे, फ्रेडमैन सर ने दिए थे। यानी कि स्कोप कितने हो गए, सात वहां पे थे, आठ, नौ, दस और ग्यारह। ग्यारह स्कोप्स हम टोटल इस वीडियो में देख रहे हैं। ठीक है, पहला स्कोप फ्रेडमैन साहब ने क्या बताया, लॉ मेकिंग पावर, यानी कि deals with the law making power of administrative authority under various laws and statutes. ये क्या बता रहे हैं, ये administrative law के लेवल पे थोड़ी बात कर रहे हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव जो अथॉरिटीज हैं उनके पास लॉ मेकिंग पावर क्या क्या है, ये इसका पहला स्कोप है, इन्होंने ऐसा बोला। और दूसरा क्या बोला, judicial and quasi judicial power. ये क्या कह रहा है, judicial power of administrative authorities that is court tribunal to deal with the issue, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी की जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल कोई पावर है क्या, और अगर है तो वो क्या है, इसको भी हम आगे देखेंगे, लेकिन इसको आपको स्कोप्स में ध्यान रखना है। तीसरा क्या है, executive power. Executive power of administrative that is concentration of powers, यानी कि एग्जीक्यूटिव पावर क्या क्या है एडमिनिस्ट्रेशन की। हमने जैसा आपको पहले ही बताया था, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, ये तीन क्या है, ब्रांचेस हैं हमारे इंडियन डेमोक्रेसी की, तीन पिलर्स हैं, और चौथा पिलर माना जाता है मीडिया को, यानी जर्नलिज्म को, उसके बारे में हम कभी बाद में जाएंगे। तो लेजिस्लेटिव और जुडिशरी जो है वो एक कह सकते हैं कि एक सेकेंड पोर्शन पे फर्स्ट हैंड सबसे ऊपर administrative law में कौन आता है, एग्जीक्यूटिव, तो ये उसी के बारे में बात कर रहा है, उसकी पावर के बारे में। और चौथा कह रहा है लायबिलिटी ऑफ पब्लिक सर्वेंट। अब ये इन्होंने पहली बार इसका जिक्र हुआ, अभी तक हम में से किसी ने भी नेचर में, Introduction में, हिस्ट्री में और पिछले स्कोप्स में इस बारे में बात ही नहीं करी कि पब्लिक सर्वेंट की लायबिलिटी क्या होती है। पब्लिक सर्वेंट कौन हुआ, जो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी के अंडर में काम करने वाला पब्लिक सर्वेंट, जो उस एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी को परफॉर्म कर रहा है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज और एक्शंस क्या हैं, उसके अंदर की बात इसमें करी गई थी। ये वीडियो लेक्चर यहाँ पे हम खत्म करते हैं। अभी हमने क्या डिस्कस किया, Introduction, scope और हिस्ट्री के बारे में पढ़ा और अपनी थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग बनाने की कोशिश करी administrative law की। अगर अभी भी आपके मन में डाउट रह गया और जो मुझे लग रहा है हो सकता है रह जाए, क्योंकि कई बच्चों के लिए बहुत नया टॉपिक होगा, तो आप थोड़ा सा टाइम दीजिए। अगले वीडियो में हम दोबारा इसके कॉन्सेप्ट को हल्का सा शेप करेंगे और फिर हम आगे बढ़ जाएंगे उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में और जो मेन मेन प्रोविजन है administrative law के उसको कवर करेंगे। अगर आप इस administrative law video lecture series को फॉलो कर रहे हैं और आपको लगता है कि हमारे इन वीडियो लेक्चर सीरीज में से कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपके सिलेबस में एकदम एक्सक्लूसिव थे और जनरली बुक्स में नहीं दिए होते हैं, तो आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। लेकिन वैसे मैंने जो प्लान आउट किया है उसके हिसाब से administrative law के एम्बिट में आने वाली सारी की सारी चीजें इस वीडियो लेक्चर सीरीज में कवर हो जाएंगी। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए thank you and पढ़ते रहिए और अपने डाउट्स को पूछते रहिए। Thanks.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।